आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, संस्मरण है बचपन, जिसके लेखिका है कृष्णा सोबती। दोस्तों, संस्मरण का मतलब होता है कि जब कोई लेखक या लेखिका अपने पुराने दिनों को याद करके कोई लेख लिखे तो वह संस्मरण कहलाता है। कृष्णा सोबती ने अपने बचपन के बारे में हमें कुछ बताया है। आइए जानें इस लेख को। दोस्तों, इस संस्मरण को सरल बनाने के लिए हमने इसे दो भागों में बांट दिया है। पढ़ेंगे भाग एक। मैं तुम्हें अपने बचपन की ओर ले जाऊंगी, यानी लेखिका यानी कृष्णा सोबती हमें अपने बचपन के दिनों के बारे में अब बताएंगी। मैं तुमसे कुछ इतनी बड़ी हूँ कि तुम्हारी दादी भी हो सकती हूँ, तुम्हारी नानी भी, बड़ी बुआ भी, बड़ी मौसी भी। यानी लेखिका की उम्र कितनी बड़ी हो सकती है, यानी दादी भी हो सकती है, हमारी नानी की उम्र की भी हो सकती है, हमारी बड़ी बुआ की उम्र की भी हो सकती है और बड़ी मौसी की उम्र की भी हो सकती है। परिवार में मुझे सभी लोग जी जी कहकर पुकारते हैं। जी जी मतलब दीदी। हाँ, मैं इन दिनों कुछ बड़ा बड़ा यानी उम्र में सयाना महसूस करने लगी हूँ। शायद इसलिए कि पिछली शताब्दी में पैदा हुई थी। शताब्दी मतलब मेरे पहनने ओढ़ने में भी काफ़ी बदलाव आए हैं। पहले मैं रंग बिरंगे कपड़े पहनती रही हूँ, नीला जा नीला, जामुनी, ग्रे, काला, चॉकलेटी। अब मन कुछ ऐसा करता है कि सफ़ेद पहनो। यानी लेखिका कह रही है कि मैं पिछली शताब्दी में पैदा हुई थी। अब शताब्दी कौन सी चल रही है? अब 21वीं शताब्दी चल रही है। वह 20वीं शताब्दी में पैदा हुई थी और वह पहले कैसे कपड़े पहनती थी, यानी किस रंग के कपड़े पहनती थी? नीला, जामुनी, ग्रे, काला, चॉकलेटी। और अब उनका मन करता है सिर्फ सफ़ेद कपड़े पहने, गहरे नहीं हल्के रंग के। मैंने पिछले दशक में तरह तरह की पोशाकें पहनी हैं। पोशाकें मतलब कपड़े। पहले फ्रॉक, फिर निक्कर वॉकर, स्कर्ट, लहंगे, गरारे और अब चूड़ीदार और घेरदार कुर्ते। यानी लेखिका बता रही है कि उन्होंने पहले कौन-कौन से कपड़े पहने हुए हैं। बचपन के कुछ फ्रॉक तो मुझे अब तक याद है। हल्की नीली और पीली धारी वाला फ्रॉक, गोल कॉलर और बाजू पर भी गोल कफ।
एक हल्के गुलाबी रंग का बारीक चुन्नटों वाला घेरेदार फ्रॉक, नीले गुलाबी रंग की फ्रील। उन दिनों फ्रॉक के ऊपर की जेब में रुमाल और बालों में इतराते रंग बिरंगे रिबन का चलन था। यानी लेखिका पुराने दिनों को याद कर रही हैं और वह बता रही हैं कि पिछले जमाने यानी पहले के ज़माने में कैसे कपड़े पहनते थे। लेमन कलर का बड़े प्लेंटों वाला गर्म फ्रॉक, जिसके नीचे फर टकी थी। दो ट्यूनिक भी याद है, एक चॉकलेट रंग का और अंदर की कोटी प्याजी, दूसरा गिरे और उसके साथ सफ़ेद कोटी। मुझे अपने मोज़े और स्टॉकिंग भी याद है, यानी लेखिका को बचपन की यादें याद है कि वह कैसे कपड़े पहना करती थी और अब उनकी उम्र कितनी है, वह उम्र में हमारी दादी भी हो सकती है, नानी भी, बड़ी मौसी भी और बड़ी बुआ भी, यानी उम्र में हमसे काफ़ी बड़ी है और तब भी उन्हें अपने बचपन के बारे में यह पता है कि वह बचपन में क्या पहनती थी। बचपन में हमें अपने मोज़े खुद धोने पड़ते थे, वह नौकर या नौकरानी को नहीं दिए जा सकते थे, इसकी सख्त मनाही थी। हम बच्चे इतवार की सुबह इसी में लगाते, यानी इतवार की सुबह किसमें लगते? मोजों को धोने में। धो लेने के बाद अपने अपने जूते पॉलिश करके चमकाते। जब जूते कपड़े या ब्रश से रगड़ते तो पॉलिश की चमक उभरने लगती। सरवर, मुझे आज भी बूट पॉलिश करना अच्छा लगता है, हालाँकि अब नई नई किस्म के शू आ चुके हैं। कहना होगा कि ये पहले से कहीं ज़्यादा आरामदेह है। हमें जब नए जूते मिलते उसके साथ ही छालों का इलाज शुरू हो जाता, यानी जूते इतने सख्त थे कि पैरों में छाले पड़ जाते थे। जब कभी लंबी सैर पर निकलते अपने पास रुई ज़रूर रखते, जूता लगा तो रुई मोजे के अंदर। हाँ, हमारे तुम्हारे बचपन में तो हर शनिचर को हमें ऑलिव ऑयल या कैस्टर ऑयल पीना पड़ता। यह एक मुश्किल काम था। शनिचर को सुबह से ही नाक में इसकी गंध आने लगती। छोटे शीशे के गिलास जिन पर ठीक खुराक के लिए निशान पड़े रहते, उन्हें देखते ही मितली होने लगती, यानी उल्टी आने लगती। मुझे आज भी लगता है कि अगर हम ना पी अगर हम ना भी पीते वह शनिवारी दवा तो कुछ ज़्यादा बिगड़ने वाला नहीं था, सेहत ठीक ही रहती।
तुम्हें बताऊँगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है। यहाँ तक कि बचपन की दिलचस्पियाँ भी बदल गई हैं। याद रहे, उन दिनों कुछ घरों में ग्रामोफोन थे, रेडियो और टेलीविज़न नहीं थे। हमारे बचपन की कुल्फी आइसक्रीम हो गई, कचौड़ी समोसा पेटीज में बदल गया है, शहतूत और फालसे और खसखस के शरबत कोक पेप्सी में। उन दिनों कोक नहीं, लेमनेड विम्टो मिलती थी। दोस्तों, यहाँ पे लेखिका ने बताया है कि वह कितने पुराने समय की है, जब ग्रामोफोन थे। वह उस समय की बात है जब घर में रेडियो और टेलीविज़न भी नहीं थे। यानी जो हमारे लिए आज आइसक्रीम है, वह कुल्फ़ी हुआ करती थी। लेखिका यहाँ बता रही है कि उसके बचपन में कचौड़ी और समोसा बड़े चाव से खाया जाता था, लेकिन अब क्या खाया जाता है? पेटीज। शहतूत और फालसे और खसखस का जो शरबत बचपन में पिया जाता था, अब क्या पिया जाता है? कोको कोला और पेप्सी। उन दिनों कोक नहीं, यानी लेखिका के बचपन में कोको कोला जैसी कोई चीज़ थी ही नहीं। वह क्या थी? लेमनेड विंटो। तो दोस्तों, यह था संस्मरण का भाग एक, जिसमें हमने लेखिका के बचपन की बहुत सारी बातों को जाना कि लेखिका को बचपन में क्या पहनना पड़ता था और यह भी जाना कि लेखिका को अपने जूते खुद पॉलिश करने पड़ते थे, लेखिका क्या खाती है, यह सब भी लेखिका ने हमें इस संस्मरण के भाग एक में बताया है। संस्मरण के अगले भाग को जानने के लिए हम देखेंगे अगली वीडियो को, जिसमें जानेंगे कि लेखिका ने अपने बचपन के बारे में हमें और क्या बताया है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।